Hello friends, welcome to my channel Pallavi's Paakvidhi. आज मैं दो तरह की व्रत में खाई जाने वाली चटनी बनाऊंगी, नारियल की चटनी और मूंगफली के दाने की चटनी, जिसे हम साबूदाना, भगर, डोसा, इडली और ढोकले के साथ खा सकते हैं। इन सभी रेसिपीज़ के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो चलिए हम चटनी बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे दाने की चटनी। चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कटोरी मूंगफली के दाने लिए हैं, आधी कटोरी धनिया, 2 टेबलस्पून दही, 1 टीस्पून जीरा, 1 टीस्पून नमक, थोड़ी सी अदरक और 4 से 5 हरी मिर्च लिया है, जिसे मैंने तवे के ऊपर थोड़ा सा तेल डालकर सेक लिया है। चटनी बनाने के लिए हम ग्राइंडिंग जार लेंगे, जिसमें सबसे पहले हम हरा धनिया और हरी मिर्च डाल देंगे। अब हमें मूंगफली के दाने डालना है। मूंगफली के दाने को मैंने कढ़ाई में सेक कर उसके छिलके हटा दिए हैं। अब हमें बचे हुए इंग्रेडिएंट्स को बारी बारी से डालना है, जैसे नमक, अदरक, जीरा, दही। इन सभी को ग्राइंड करके इसकी चटनी बना लेंगे। चटनी बनाते वक्त हमें थोड़ा पानी भी ऐड करना है। तो लीजिए, हमारी मूंगफली के दाने की चटनी तैयार है। अब हम नारियल की चटनी बनाएंगे। नारियल की चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कटोरी किसा हुआ नारियल लिया है, 1 टीस्पून जीरा, 4 हरी मिर्च जिसे मैंने तवे के ऊपर थोड़ा सा तेल डालकर सेक लिया है, एक थोड़ी सी अदरक, 1 टीस्पून सेंधा नमक, 2 टेबलस्पून दही और एक कटोरी हरा धनिया लिया है। इन सभी को थोड़ा सा पानी डालकर हमें ग्राइंड कर लेना है। अब हम तड़के की तैयारी करते हैं। तो यहाँ मैंने 1 टेबलस्पून ऑयल डाल दिया है और अब हम इसमें 1 टीस्पून जीरा, 8 से 10 कड़ी पत्ता और 3 मिर्च डाल देंगे हम और तुरंत गैस को ऑफ करेंगे। 4 से 5 सेकंड हम इसे इसी तरह से चलाते रहेंगे और फिर इस तड़के को हम चटनी के ऊपर डाल देंगे। तो लीजिए, हमारी व्रत में खाई जाने वाली नारियल की चटनी तैयार है। यह दोनों चटनी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं, तो आप इसे ट्राई ज़रूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।